Hello friends, welcome back to real quick analysis channel. चलिए जल्दी से बात करते हैं अब हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis की। हमारी आज की वीडियो को स्पोंसर किया है सचिन जी ने। हमें सपोर्ट करने के लिए आपका धन्यवाद। दोस्तों, पिछले महीने जब मोदी सरकार के फार्म बिल पास हुए तो उनका जबरदस्त विरोध हुआ। दशकों से सरकारी जंजीरों में जकड़े किसानों को आज़ादी जो मिल रही थी, इसलिए किसानों का मसीहा बनने का नाटक करने वालों को अपना धंधा चौपट होता हुआ साफ दिखाई दे रहा था। लेकिन उस दौरान भी हम में से अधिकतर लोगों का विश्वास था कि मोदी सरकार के फार्म बिल्स के कारण किसानों की जिंदगी में देर से ही सही, लेकिन क्रांति जरूर आएगी। जब भी कभी हम बोनस की बात करते हैं तो हमें या तो सैलरी का ख्याल आता है या शेयर्स का। क्या बोनस का कंसेप्ट हमेशा के लिए एम्प्लॉय और इन्वेस्टर के बीच ही सीमित होना चाहिए? यह मोदी सरकार के फार्म बिल का ही कमाल है कि एक महीने के भीतर किसानों को भी बोनस मिलना चालू हो गया है। फाइनेंशियल एक्सप्रेस में छपी एक ग्राउंड रिपोर्ट के मुताबिक महाराष्ट्र की एक फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी ने महाराष्ट्र के किसानों से मक्का खरीद कर सीधा उसे बिहार की एक कंपनी को भारी मुनाफे के साथ बेच दिया और उम्मीद से अधिक प्रॉफिट को इस कंपनी ने किसानों के साथ भी पिछले सप्ताह साझा किया। जी हाँ दोस्तों, खरीद के मुताबिक पर क्विंटल दस रुपए का बोनस हर किसान को दिया जा चुका है। भले ही बोनस का अमाउंट हम सभी को छोटा लग सकता है, लेकिन बोनस मिलना चालू तो हो गया। वैसे हर बड़े बदलाव की शुरुआत छोटी ही होती है। पहले की व्यवस्था में यह फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी केवल अपने जिले की मंडी में ही माल बेच सकती थी, लेकिन फार्म बिल के कारण इस कंपनी को मिल गई है आज़ादी और उसने किसानों से खरीदा माल सीधा बेचा बिहार में, जहां उसे उसका अच्छा भाव मिल रहा था। और चूंकि किसानों के पास कई फार्मर प्रोड्यूसर कंपनियां माल खरीदने आ रही हैं, इसलिए किसानों को भविष्य में आकर्षित करने के लिए उन्हें आज भी बोनस दिया जा रहा है। इस प्रकार यहाँ पर न केवल फार्मर प्रोड्यूसर कंपनियों को लाभ हो रहा है, बल्कि किसानों तक भी फायदा पहुंच रहा है। इस नए सिस्टम से यदि किसी को नुकसान हुआ हो तो वह है मंडी और मंडी में किसानों का खून चूसने वाले दलालों को। यहाँ पर साफ करना भी जरूरी है कि दोष ना तो मंडियों का था और ना ही दलालों का। यह तो उस सिस्टम का दोष था जिसके अंतर्गत किसानों के पास विकल्प नहीं थे और परिणाम स्वरूप पूरी तरह से एक ही सिस्टम पर ओवर डिपेंडेंट हो गए। दुर्भाग्य की बात यह है कि किसानों की राजनीति करने वालों ने बार-बार इस सिस्टम की बुराई तो की, लेकिन इसको बदलने की हिम्मत कभी नहीं दिखाई। वैसे भी हम सभी जानते हैं कि निर्भरता सिर्फ शोषण को जन्म देती है, इसलिए अब जबकि किसानों की किसी भी एक प्रकार के सिस्टम पर निर्भरता खत्म हो चुकी है, उनका शोषण भी नहीं होगा। यह हमारा कॉमन सेंस बतलाता है। हाँ, यह बात सही है कि यह केवल अभी शुरुआत है और फार्म बिल से किसानों की आर्थिक हालत में कितना सकारात्मक बदलाव आया है, यह देखने के लिए हमें और आंकड़ों का इंतजार करना होगा। लेकिन शुरुआती ट्रेलर से तो लग रहा है कि यह पिक्चर सुपर डुपर हिट होगी।
हाँ, यह बात और है कि हमारे यहाँ की लेफ्ट लिबरल मीडिया के पास किसानों का रूप धरे दलालों का धरना दिखाने का तो समय था, लेकिन अब जबकि रियल फार्मर्स को उनकी फसल का बोनस तक मिलना चालू हो गया तो ऐसी सुखद खबरें अखबारों के पन्नों में दब कर कहीं खो जाती हैं।
सो, ये था हमारा आज का एनालिसिस। हमेशा की तरह अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही चैनल से जुड़े रहने के लिए और ऐसे ही एनालिसिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thanks for watching this video friends.